दोस्तो आज हम बात करने वाले है एक वाइरल वाटसाप मेसेज के बारे में लाकि ये मेसेज गद दो-तीन सालों से सर्कूलेशन में है लेकिन ये दिवाली फेस्टिवल पिरेड के दर्मयान ये कुछ जादा ही लोगों के पास पहुंचा है जिसमें चार किड्नी अवेलेब हुआ है और ये दोनों ब्रेंडेड है वो भी पॉजिटिव और दो वो पॉजिटिव किड्नी अवेलेबल है जिन्हें चाहिए वो ये कॉन्टाक नंबर पर संपर्क करें इस प्रकार का भ्रमित करने वाला मैसेज कई सारे ग्रूप्स पर आया है और ये संदेश में ये भ आरवोड किया और मैं किड्नी विशेशक्य होने के वज़े से मुझे हमारे कई रूपनों ने संपर्क किया उन्हें कहा कि हम अमारे मरीज का ट्रांस्परंट करने वाले हैं करना चाहते हैं और हमारे पास किड्नी अवेलेबल है जब मैंने उनको उनसे ये जानकर लेने की क तो सबसे यही महत्वपुर्णा बात निकल कि आई कि उनको इस प्रकार का मैसेज आया है या फिर उनके किसी करीबी रिष्टदार ने उनको कॉण कर बताया है कि इस प्रत्यारपन करने लायक और आज मैं कि प्रत्यारपन संबंधिती बात करूगा प्रत्यारपन करने और जो आवयो फ्राप्त किया जाते हैं वो किस तरीके से हो सकते हैं, इस बारे में महत्वपुर्यन सच्चाई और साथ महत्वपुर्यन तथ्य हम आज देखेंगे, तो सबसे पहली सच्चाई, आवयो अमुल्य है हम सब जानते हैं, कई लोग किड्नी बीमारी से ग्रस्त है, उनको अवयो की जर्वत है, अवयो का शार्टेज है, तो उस वज़े से ये सारे ओर्गन्स अमुल्य है और किड्नी भी इसमें शामिल है, इनका डिस्ट्रिबिशन आबटन जो होता है, अत्यंत सूनियोजित पध्धती से होता है, त तो दुसरा तथ्य महत्वपुर्ण ये है, कि आपको अगर कोई औरगन प्राप्त करना है, तो उसके लिए एक निर्दारीद प्रतिक्षा सूची है, जिसको वेटिंग लिस्ट बोलते हैं, और उस वेटिंग लिस्ट में आपको अपने आपको पंजिकरुत करना, यानि र रिजनल है, और सोटो इस स्टेट है, हैंनि स्टेट और टीशू ट्रास्प्रांटेशन ओर्गनाइजेशन, महाराश्र में ये सोटो के अंतरगत, ZTCC, Zonal Transplant Coordination Committee, इस प्रकार से एक कमीटी है, जिसके चार मुख्य आफिसेस हैं, मुंबई, खुने, अवरंगाबाद और नाकपुर, तो इस ZTCC के माध्यम से ही आपका पंजी करन हो सकता है, और अगर आप पंजी कुरूत है, रजिस्टर्ड है और प्रतिक्षा सुची में है, तो ही आपको आवयोप कराप्त हो सकता है, ठीसरा महत्व कुरिन तक्षे यह है, कि ये जो Pfंजी करन जो मैं बोल रहा हूं, ये प्रत्यार ओपन मान्यता प्राप्त अस्पताल के माध्यम से ही हो सकता है, याने पहले आपका कैंड़ीडेसी डिसाइड हो गा याने आप ट्रां आप से आपका फॉन भरा जाएगा उथा महत्वपुर्य तथ्या यह है कि यह जो आवयो है जो आवयो निकाले जाते हैं यह मानियता प्राप्त अस्पताल में ही निकाले जाते हैं ऐसा नहीं कि कोई भी हॉस्पिटल में आपके आवयो निकाले जाए महत्वपुर्य सच्चा यह और तक यह है कि यह जो major organs है जैसे heart, liver आज मैं किंडी के बारे में बात कर रहा हूं तो यह और यह ब्रेंडेड या cadaver से निकाले जाते हैं इसका मतलब क्या है ब्रेंडेड वह प्रक्ति है जिसका सारा higher function nest हो चुका है brain stem यहां से शरीर के सारे function नियंत्रीत होते है तो यह मेंदू का छोटा भाग या छोटा मेंदू जिसे हम ते सकते हैं तो उसमें जब damage हो जाता है irreversible damage होता है तो उन लोगों को brain dead का जाता है इन लोगों का रुदेड तो चल रहा होता है बर जो सारे functions है breathing vital functions जिसे हम कहते है पेशन पूर्नता कोमा में होता है हाथ पर की कुछ भी हलचल नहीं रहती है और वो खुद सास नहीं ले सकते विंटिलेटर पे रहते हैं और इसके कई सारे criteria है brain dead किसको कह सकते हैं यह मत समझे कि कोई भी मुरुत व्यक्ति से और लिये जा सकते हैं भारत में फिलाल और ब्रेंडेड या कैड़ावर लोगों से ही लिये जा सकते हैं और ब्रेंडेड और कैड़ावर कैसे डिफाइन करें इसके बारे में criteria निर्दारित किये गया है और यह और निकालने के पहले कई सारा पेपरवर्क होता है जो उनके ब्रेंडेड लोगों के नजदिक के रिष्टार है इनकी सहमत ही लिये जाती है उसके बाद ही यह प्रक्रिया होती है अगली महत्वपुर्ण सच्चाई या तथ्य यह है जैसे मैंने कहा है कि आवयो एक मान्यता प्राप्त अस्पताल से ही न कर सकता अगर ऐसा कोई हॉस्पिटल है जो मान्यता प्राप्त नहीं है अवयो निकालने के लिए तो और वह ब्रेंडेड अगर है तो ऐसे ब्रेंडेड व्यक्ति को मान्यता प्राप्त अस्पताल में शिफ्ट किया जाता है और वहीं यह और रिट्राइवल जिसको कहते है या आवयो निकालने की प्रक्रिया पूरी की जाती है और जब यह प्रक्रिया होती है यह प्रक्रिया की शुरुवात होती है उसी समय वहां के ZTCC को जानकरी दी जाती है और जो आवयो प्राप्त हो रहे है उनका आबटन या डिस्ट्रिबूशन अत्यनतन निश्पक्ष और पारदश्वी तरीके से होता है। ध्यान रहे कि अगर आपका खुद का रिष्टेदार भी अगर ब्रेंडेड है तो और अगर आपको अवेव की जरूत है तो आपको अवेव प्राप्त नहीं हो सकता अगर आप प्रतिक्षा सूची में आपका रैंक, आपकी स्थिती उपर उपर के नहीं हो तो एक बार अगर प्रतिक्षा सूची और आपके क्रमुवारी के नुसार है ना कि आपकी इच्छा के अनुसार है यह जो निर्ने है यह और्गन किसको दी जाए पूरी तरह प्रतिक्षा सुची के अनुसार है और अत्यमत पारदर्शी तत्वों से होता है यह प्रतिक्षा सुची में क्रमवारी कैसी निर्दारित की जाती है उसकी एक प्रक्रिया है उसकी एक स्कोरिंग सिस्टम है जो कि का अवयो इस तरह WhatsApp से प्राप्त नहीं हो सकते हैं, तो पूरी जानकारी देने का मेरा यहीं मक्सद था कि यह जो मेसेज प्रसारीत वराय सब तरह जो फॉर्वर्ड किया जा रहा है वो पूरी तरह फेक, त्वे बुनियाद और फ्रॉडुलेंट मैसेज है, रुपया इस मैसेज कुछ को फॉर्वर्ड न करें, इसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है और अवयो आवटन की प्रक्रिया पुरी तरह भिन्न तरीके से होती है, इस तरह हमको किसी के कहने पे, किसी रिष्टेदार के कहने पे अवयो प्राप्त नहीं हो सकते हैं, एक मराथी नियूस पेपर में अच्छी जानकारी भी आई है, कि यह जो औरगन अवेलेबिलिटी का संदेश है, इसे हम फॉर्वर्ड ना करें, क्योंकि यह फॉर्वर्ड करने से कुछ रुगनों को आशा मिल गई है, एक जूटी आशा प्राप्त होई है, हो सकता है कि इस मेसेज का कोई पर दिये गए है, जो कि वैलिड नहीं पाये जा रहे है, तो यह इसमें कोई एक स्कैम और फ्रॉड भी हो सकता है, इस तरीके के भ्रमीत करने वाले मेसेज से बचे, यह जो औरगन अवेलिबिलिटी का मेसेज वाटसाप पर भूम रहा है, इसमें कोई भी तथ्य नहीं है, इसे दूरलक्षित करें, और अगर आप उसे फरवर्ड करना रोकें, तो यह इसमें भारूख सकती है.